नमस्कार, जनता के लिए जनता की आवाज, Janta Samachar में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ कंचन। आइए चलते हैं खबर की ओर।
देश के जाने माने उद्योगपति गौतम अडानी द्वारा कथित तौर पर किए गए कॉरपोरेट घोटाले की गूंज शुक्रवार को नरसिंहपुर जिले में भी सुनाई दी। कांग्रेस के अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ ने इस मामले की जांच संयुक्त संसदीय समिति से कराये जाने की मांग की है। अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ के जिलाध्यक्ष एवं पार्षद अब्दुल हकीम खान के साथ बड़ी संख्या में संगठन के सदस्यों ने राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन के जरिए बताया गया है कि हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट ने अडानी ग्रुप पर सबसे बड़े घोटाले का आरोप लगाया है। रिसर्च रिपोर्ट से पता चलता है कि अडानी ग्रुप द्वारा कई सालों से खुल्लम-खुल्ला शेयरों में गड़बड़ी और अकाउंट में धोखाधड़ी किए जाने की आशंका है। इस रिपोर्ट के उजागर होते ही अडानी ग्रुप का करीब 4.1 लाख करोड़ का मार्केट कैप साफ हो गया है। अनेक अनियमितताओं के चलते भारत में एसबीआई तथा एलआईसी के निवेशकों के आर्थिक हितों पर गंभीर खतरा उत्पन्न हो गया है। ज्ञापन के माध्यम से कहा गया है कि संसद में संयुक्त विपक्ष एवं कांग्रेस के राष्ट्रीय नेता राहुल गांधी व राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की मांग के अनुसार उक्त मामले की जांच संयुक्त संसदीय दल का गठन कर कराई जाए। इसके अलावा एलआईसी एवं एसबीआई के निवेशकों के आर्थिक हितों की सुरक्षा हेतु तत्काल ठोस नीति बनाई जाए। वहीं जबलपुर की रेलवे स्टेशन की वाहन पार्किंग व्यवस्था पटरी से नीचे उतर आई है। दरअसल प्लेटफॉर्म के बाहर जिसका मन जहां चाह रहा है वहां वाहन खड़े कर रहे हैं। न कोई रोकने वाला है, न कोई टोकने वाला है, जिसके कारण व्यवस्था भी बेपटरी हो चुकी है। रेलवे का दावा था कि तीन से चार दिनों में नया ठेका हो जाएगा, लेकिन रेलवे का दावा रखा रह गया और कोई भी ठेका अभी तक फिलहाल नहीं हुआ। ठेका न होने के कारण स्टेशनों में आने जाने वाले यात्रियों को भी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। हालाँकि अभी भी रेलवे को उम्मीद है कि जल्द ही ठेका हो जाएगा।
ये थी आज की खबर। और खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बटन को दबाना ना भूलें।
आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta Samachar. अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।